सो स्वागत, वंदन, अभिनंदन, कैसे हैं आप लोग? देखो, फॉर्ब्स के अनुसार जो नॉर्मल सैलरी मानी गई है ना, एवरेज सैलरी इंडिया में वो है पच्चीस हजार। और अगर आपकी सैलरी लगभग बीस से पच्चीस हजार के रेंज में नहीं है दोस्त, तो मैं तो कहूंगा कि आपको स्किल्स पे काम करना इंपॉर्टेंट है। सेविंग, इन्वेस्टमेंट तो हम बाद में कर लेंगे, लेकिन यहां आपको इंपॉर्टेंट है कि आप अपने स्किल्स पे काम करो, स्किल्स को अपग्रेड करो, इसके बाद इंक्रीमेंट, जॉब, सैलरी सब अपने आप हो जाएगा। लेकिन अगर आपकी सैलरी बीस से पच्चीस हजार है तो आज हम बात करने वाले हैं, और आपका इंटरेस्ट अगर sbi के प्लान में है जो बहुत ही फेमस प्लान्स हैं, और अगर ऐसा है तो डेफिनेटली ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग केवल एसआईपी नहीं करेंगे, हम लोग स्मार्ट एसआईपी करेंगे और वैल्यू लगभग चार करोड़ तक क्रिएट करने वाले हैं। मतलब सिंपल केवल पच्चीस हजार की सैलरी में चार करोड़ वैल्यू आराम से बनती है। तो एक एक स्टेप चेक करेंगे, थोड़ा आपकी सैलरी का ब्रेकडाउन करूंगा मैं, क्योंकि पच्चीस हजार सैलरी में हो सकता है आपके खर्च भी होंगे, हो सकता है कि आपकी ईएमआईज भी चल रही होगी, घर का लोन भी चल रहा होगा, शादी के बाद खर्चे, ये सारा चीज इंक्लूड होगा। ये सब चीज करने के बाद और sbi बेस्ट ऑप्शंस क्या-क्या हो सकते हैं, क्योंकि यहां आपके पैसे को डिवाइड करने वाला हूं मैं अलग-अलग पोर्टफोलियो में, अलग-अलग कैटेगरी में, तो पोर्टफोलियो भी रहेगा। बाकी अगर पोर्टफोलियो आपको बनवाना हो, आपको पता है व्हाट्सअप कर सकते हो मुझे, कॉल प्लीज मत करना, व्हाट्सअप कर देना, कॉल पर रिस्पॉन्स नहीं आएगा, फिर आप बोलोगे सर कमेंट मेरे उठाते नहीं हो, तो कॉल मत करना, सीधे व्हाट्सअप कर देना, बहुत ही मिनिमम चार्जेस साथ आपको पोर्टफोलियो मिल जाएगा चार से पांच दिन में, राइट। सो स्टार्ट करते हैं। सैलरी बीस से पच्चीस हजार, प्लानिंग कैसे करेंगे बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपके अगर सैलरी है ना, तो इंपॉर्टेंट यहां है कि बजट आपको बनाना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, सेविंग से काम नहीं चलेगा मेरे दोस्त, क्योंकि अगर आप सेविंग करोगे तो आप पैसे डेफिनेटली नहीं बना पाओगे। अब इसके बारे में आप मेरे से बेटर आप जानते हो कि एफडीआरडी, एनपीएस स्कीम, पीपीएफ में कितना रिटर्न मिलता है। लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने मतलब पीपीएफ वगैरह ब्रेक करके एफडी करवा के पोर्टफोलियो बनवाया मुझसे और नाउ they are investing. तो डिसीजन आपका है, लेकिन देखो इंपॉर्टेंट ये कि हमें ना ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जहां रिटर्न अच्छा मिले, करेक्ट ना। अब हम थोड़ा यहां से बजटिंग करेंगे यार, क्योंकि लोगों को ना डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि सर इन्वेस्टमेंट कितना करें, पर सैलरी तो अच्छी खासी है। इंपॉर्टेंट ये है, मैं हमेशा कहता हूं रूल नंबर पचास, तीस और बीस, इसको अच्छे से ना दिमाग में बैठा लो यार, क्योंकि अगर ये रूल आप फॉलो करोगे ना डेफिनेटली आपको टेंशन की बात नहीं रहेगी। पचास मतलब आपके सर खर्चे पचास परसेंट, आपके सैलरी का कम से कम पचास परसेंट आप खर्चे में इंक्लूड करो, थर्टी परसेंट आपके जो भी विश है, आपने कुछ प्लान किया है, कुछ गिफ्ट प्लान किया है, कुछ छोटा शॉर्ट टर्म गोल्स आपने प्लान किया कि दो महीने तीन महीने बाद हमें कुछ अप्लायंसेस लेना है घर के लिए, वो इंपॉर्टेंट है, तो थर्टी परसेंट सर इसमें आप कर सकते हो। रिमेनिंग ट्वेंटी परसेंट मैं कहूंगा, गुजारिश करूंगा, सर घर घर एसआईपी मिशन कैसे कहलाएगा मिशन? इंपॉर्टेंट है कि आप स्ट्रिक्ट रहो, 20% आपको एटलीस्ट इन्वेस्ट करना है आपकी सैलरी का, ठीक है। देखो शुरुआत में पैनिक सिचुएशन होती है, लेकिन जो लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं उनसे पूछो, अच्छे रिटर्न बनते हैं, लोग बना रहे हैं रिटर्न, ठीक है। अब 20% सैलरी मतलब पच्चीस हजार, ट्वेंटी परसेंट मान के चलो कम से कम कितना आ रहा है सर, पांच हजार रुपए आ रहा है। मतलब ये क्लियर हो गया कि यार पांच हजार रुपए ना कुछ भी करके निकालना है। अब वो निकाल के ना समझ लो कि यार वो ना पैसे हमने कहीं खो दिए हो, ऐसे इन्वेस्ट करना है। एसआईपी के माध्यम से आप कोई भी प्लेटफॉर्म यूज कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, सबका अलग अलग जरिया है। इंपॉर्टेंट है डायरेक्ट करना, ध्यान रखना, दो दो होती है, मैं आपको दिखाने वाला हूं, दो दो होती है, आपको इंपॉर्टेंट है कि आपको डायरेक्ट करना है। अब थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे यार कि sbi के कौन से इंपॉर्टेंट जो बहुत अच्छे अच्छे फंड्स हैं उनका कंपेयर करने वाले हैं। यस, एडवाइजर खोज डॉट कॉम पे आ जा, जा सकते हो आप। यहां एनालिसिस के लिए आप देख लो, सबसे इंपॉर्टेंट है कि म्यूचुअल फंड परफॉर्मेंस कंपैरिजन में आपको जाना है और यहां सेलेक्ट करना है कि यार क्योंकि sbi की बहुत सारी कैटेगरी है, पता है, अब कौन सा लेना है, क्योंकि पांच हजार को बहुत अच्छे से डिवाइड करना है। और sbi मतलब ट्रस्ट, काफी लोग जो मेरे से बात करते हैं वो लोग ना, तो ये लोग बोलते हैं सर sbi का प्लान बताओ, मुझे भरोसा है। मैंने कहा ठीक है साहब, कोई बात नहीं। sbi में स्मॉल कैप की बात करेंगे, कुछ नहीं, आपको यहां क्लिक करना है, आप इक्विटी स्मॉल कैप पे कर देना और यहां आराम से लिख सकते हो। देखो दो प्लान आते हैं, जब स्मॉल कैप आप डालोगे ना, देखो दो प्लान आ रहे हैं, रेगुलर डायरेक्ट, हमेशा डायरेक्ट करना, एक परसेंट फ्यूचर में ज्यादा मिलता है। क्यों ज्यादा मिलता है? क्योंकि एक्सपेंस रेशियो डायरेक्ट का कम होता है। हमेशा म्यूचुअल फंड में सर एक्सपेंस रेशियो जरूर चेक करना। सबमिट करोगे ऑटोमेटिक आपके सामने ये पूरा डेटा आ जाएगा। सबमिट करने के बाद आप देखो डेटा कैसे, लॉन्च डेट 2013 दिखा रहा है, एयूएम अट्ठाईस हजार तीन सौ पचहत्तर करोड़ लोगों ने पैसे ऑलरेडी यहां पास, इतने पैसे यहां लगे हुए हैं। एक्सपेंस रेशियो 0.66 है, जो हमेशा आपको देखना चाहिए। एक्सपेंस रेशियो सर एक परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब थोड़ा यहां कंपेयर करते हैं, क्योंकि ये जो टेबल है ना आपको बहुत कुछ आईने की तरह साफ कर देगा कि ये फंड का क्या कमाल रहा है। देखो ये फंड का जो कैटेगरी है ना, जो कैटेगरी एवरेज है, मतलब जितने भी स्मॉल कैप हैं sbi के अलावा भी, आपको यहां यह भी पता चलेगा कि sbi के अलावा जितने भी अलग से फंड हैं उन्होंने लगभग जब से लॉन्च हुआ है 23.5% रिटर्न दिया है, लेकिन sbi ने आपको 27% रिटर्न दिया है सीएजीआर में। 27% बोल रहा है सर लॉन्च में। सिंस लॉन्च, कब लॉन्च हुआ सर? लॉन्च हुआ है 2013, 2013 23 मतलब 11 साल हो चुके हैं। लास्ट वन ईयर का रिटर्न 43, थ्री, तीन साल का 25%, पांच साल का 29%, 10 साल का 25%। अब बोलो इसके कंपेयर में क्या एफडीआरडी में आप इन्वेस्ट करना चाहोगे?
डेफिनेटली नहीं करना चाहोगे यार। अब ये जो इसका बेंचमार्क है ये है निफ्टी स्मॉल कैप 250 ट्राई। ये कहता है कि साहब 17 हो जाता तो बहुत अच्छा रहता, लेकिन sbi ने कमाल कर दिया है, तो ये फंड को हम जरूर लेना चाहेंगे। एक दूसरे फंड के बारे में बात करते हैं सर, और ये करने के लिए आप वापस चले जाना और आप वापस यहां पास जाके चेक कर सकते हो कि दूसरा फंड कौन कौन सा है। मैं एक मिड कैप फंड लेना चाहूंगा। इक्विटी मिड कैप में आप क्लिक करोगे और जब डालोगे sbi तो ऑटोमेटिक आ जाएगा कि कौन सा मिड कैप कैटेगरी का है। डायरेक्ट रेगुलर आपको डायरेक्ट में करना होगा, सबमिट करोगे ऑटोमेटिक डेटा आपके सामने है, ठीक है ना। डेटा क्या है कि सर ये भी फंड 2013 से लॉन्च हुआ है। एक्सपेंस रेशियो मैं हमेशा कहता था एक, एक से कम होना चाहिए, सर एक से कम है, बहुत अच्छी बात है। कितने पैसे इसमें इन्वेस्टेड हैं? अठारह करोड़ तीन सौ अंठानवे, अठारह हजार, सॉरी, अठारह हजार तीन सौ अंठानवे करोड़। अब बोलोगे सर ये कौन सा बेंचमार्क है, क्या आपने बेंचमार्क को बीट किया? आप, आप ही बताओगे। देखो बेंचमार्क क्या है, निफ्टी मिड कैप 150 ट्राई 18.5 का इसका बेंचमार्क है, लेकिन इस फंड ने दिए हैं 21.34। अब बोलोगे क्या ये सबसे बेस्ट मिड कैप फंड है? नहीं साहब, यहां इसके अगर कंपेयर में दिखा जाए और भी मिड कैप वाले फंड हैं जिनका रिटर्न 22.86 है। तो आपको ये वेबसाइट के माध्यम से आपको ये भी पता चल सकता है कि मिड कैप की कैटेगरी में sbi के अलावा और कौन से फंड हैं जिन्होंने अच्छे रिटर्न दिए हैं। तो ये जो आप पोर्टफोलियो मुझसे बनवाते हो, भेजते हो, तो ऑटोमेटिक मैं सिलेक्ट कर लेता हूं। लेकिन कुछ लोग का इंटरेस्ट sbi में रहता है और sbi को लेके वो प्रॉपर पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं, तो उनके लिए वीडियो थी, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट हमने देखा कि सर मैग्नम में 21% का रिटर्न जब से आया है तब से दिया है। लास्ट वन ईयर लगभग 40%, 25%, पिछले पांच साल में 27%, 10 सालों में 19%, लेकिन जब से लॉन्च हुआ है 21% रिटर्न आराम से दे रहा है। चलो दो फंड हमने सेलेक्ट कर लिया। तीसरा इंपॉर्टेंट फंड है यार, कुछ ऐसे फंड सेलेक्ट करते हैं यार जो इंडियन इकोनॉमी को बूस्ट कर रहे हैं। अब इंडियन इकोनॉमी को बूस्ट कर रहे हैं मतलब सरकार कहां काम कर रही है, सरकार काम काम कर रही है कहां पास, रेलवे को लेकर काम कर रही है, डिफेंस को लेकर काम कर रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर लगातार काम कर रही है, सरकारी कंपनियां जो लगातार पावर सेक्टर में आगे हैं उनको लेकर काम कर रही है। तो अगर ऐसा होता है तो जहन में आता है एक फंड जिसको बोलते हैं सर पीएसयू फंड। अब पीएसयू यहां पर आप सर्च कर सकते हो, ठीक है ना, इक्विटी थीमेटिक पीएसयू अगर आप डालोगे यहां तो ऑटोमेटिक आपको दिख जाएगा SBI PSU direct fund, submit कर दो, ठीक है। अब पीएसयू फंड एक ऐसे फंड हुआ करते थे कि यार वो ना इनके रिटर्न अगर पुराना देखोगे उतना रिटर्न अच्छे हुआ नहीं करते थे, लेकिन पिछले 2-3 सालों से जिस तरह सरकार काम कर रही है, और आपको पता है कि अभी जो लक्ष्य है ना कहते हैं ना जो इंडिपेंडेंट इंडिया का जो मिशन किया है कि भाई हम हमको किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहे, आत्मनिर्भर भारत को लेकर जो मिशन है ना, उसके अंतर्गत एक टारगेट सेट है। टारगेट सेट क्या है? Power sector, infrastructure sector, IT sector, और देखा जाए जितने भी रेलवे, डिफेंस, इन सबको मजबूत बना के डिपेंडेंट किसी पे नहीं होना है। तो इंपॉर्टेंट है लास्ट वन और टू ईयर का डेटा देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैं आपको दिखाना चाहूंगा। SBI पीएससी की बात करेंगे सर, पिछले तीन सालों में 40 परसेंट, एक सालों में 99 परसेंट, पांच सालों में 26 परसेंट का रिटर्न दिया है। तो ये फंड अभी तक तो देखा जाए तो कैटेगरी एवरेज 24.3 है, लेकिन ये फंड धीरे धीरे इंप्रूव कर रहा है। तो अगर आपको SBI कैटेगरी में लेना है तो ये फंड आप आराम से ले सकते हो। ये इस फंड का रिटर्न बहुत बहुत बढ़िया है। अब बोलोगे सर ये फंड ने कौन कौन सी कंपनियों में इन्वेस्ट किया है, क्या बता सकते हो? डेफिनेटली हम बता सकते हैं। चलो चलते हैं आपको दिखाना कि ये फंड ने कौन कौन सी कंपनियों में इन्वेस्ट किया है, वहां आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि यार ये कंपनियां तो अच्छा काम कर रही हैं। चलो देखते हैं। तो आप देखो ये लगभग ये जो आपका फंड है SBI पीएसयू फंड, मैक्सिमम कौन कौन सी कंपनियां एक्सपोजर ज्यादा है, देखो मैं चेक कर सकते हो। जनवरी से डेटा दिखा रहा है पच्चीस पच्चीस से लेकर अट्ठाईस कंपनियां टोटल इसमें हो गई हैं। इंडिया के टॉप फिफ्टी कंपनी में लगभग इन्होंने twenty nine point seven eight percent invest किया है। और देखा जाए कौन सी कंपनियों का एक्सपोजर ज्यादा है, आप चेक करोगे सर सबसे ज्यादा एक्सपोजर किसका है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का खुद सबसे ज्यादा एक्सपोजर है। और लगभग आठ सेक्टर में आपका पैसा जा रहा है। सोचो आठ सेक्टर में पैसा जा रहा है, एनर्जी, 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 फाइनेंशियल। अब बोलोगे कौन कौन सी कंपनी, सर आपके सामने ये कंपनी है, कौन कौन सी है? State Bank of India, Power Grid Corporation of India, NTPC, Coal India, Housing and Urban Development Corporation, REC, Hindustan Copper, Steel Authority of India, Hindustan Petroleum Corporation. अब आप मुझे एक चीज खुद बताना कि क्या ये कंपनियां, क्या आपके पास इनके शेयर्स हैं? जिनके पास शेयर्स इनके हैं उनको पता होगा इन कंपनियों का राज कि ये कंपनियों का रिटर्न कैसा रहा है, लॉन्ग टर्म में कंपनियां कैसा बना सकती है। चलो ये तो हम समझ गए कि सर हमने टोटल तीन फंड सेलेक्ट कर लिए। अब तीन फंड को कैसे डिवाइड करना है ये इंपॉर्टेंट है। आपके सामने ये है, क्योंकि तीन मैंने बता दिया, बेंचमार्क पास्ट रिटर्न हम आपको कंपेयर करके दिखा दिए। अब तीनों का फंड मैंने कर दिया है, तीनों को जो हमने इंक्लूड किया सर, तीनों फंड आपके सामने है। SBI small cap fund, SBI Magnum mid cap fund, तीसरा SBI PSU fund. Small cap में दो हज़ार मैंने आपको आराम से डिवाइड करके बता दिया है। तो अगर आप SBI के प्लान ले, ले रहे हो तो SBI के लिए मैं कहूंगा this is the best post portfolio, मतलब डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो यार, ऐसा नहीं क्योंकि देखो डाइवर्सिफाई बहुत इंपॉर्टेंट है, कब कौन सा फंड परफॉर्म ना करे, कब करे, ये इंपॉर्टेंट है कि डाइवर्सिफाई रहना बहुत जरूरी है। अभी तीनों फंड आपने ले लिया, दो हज़ार इसमें डालो, दो हज़ार इसमें डालो, हजार इसमें डालो, दैट्स इट. और इसकी एसआईपी आपको कंटिन्यू करना है। चलो अब देखते हैं, जब आप एसआईपी शुरू करते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको इंपॉर्टेंट है कि देखो एसआईपी में क्या है, जब स्टार्ट करते हो आप, स्टार्ट करते हो तो शुरुआत में आपको देखो जब कंटिन्यू आप करते रहते हो तो केवल पांच हजार एसआईपी ही सफिशिएंट रहती है। कैसे? शुरुआत आपने कर लिया, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, कोविड सिचुएशन मान लो आपने 19-18 में स्टार्ट किया, प्रॉब्लम हुई दो दो साल, लेकिन आप डटे रहे। डटे रहने का फायदा क्या हुआ कि सर लगातार पांच सालों अगर आप लगातार इन्वेस्ट करते हो तो इतनी ताकत होती है पावर ऑफ कंपाउंडिंग में कि पांच साल में तीन लाख आपने जमा किया, वैल्यू लगभग बन रही है 4.88 लाख। आठ सालों में लगभग आपके पैसे जमा होंगे 4.8 लाख, वैल्यू लगभग बनेगी 10 लाख। 12 सालों में लगभग 7 लाख जमा करोगे, 25 लाख वैल्यू बन जाएगी। 25 सालों, 20 सालों में 12 लाख जमा करोगे, लगभग यहां वैल्यू बनेगी 1.17 करोड़। तो आपने देखा ये टर्निंग पॉइंट जो 12 से 20 साल का है, जिसका मतलब क्या कहता है सर, पेशेंस ऑलवेज पेड। आपने अगर पेशेंस रखा है डेफिनेटली आपका यहां पैसा डेफिनेटली बनता है। अब आप बोलोगे सर थोड़ा सा और इसमें अगर मैं पेशेंस रख लूं तो 25 सालों में आपने जहां 15 लाख रुपए केवल इन्वेस्ट किए, वैल्यू बन रही है 2.91 करोड़। अब बोलोगे सर 2.9 करोड़, आपने बोला तो लगभग चार साढ़े चार करोड़ तक वैल्यू बन सकती है, बिल्कुल बन सकती है। यह है सिंपल एसआईपी। जब आप सिंपल एसआईपी करते हो और कोई चेंजेस नहीं करते हो अपने इन्वेस्टमेंट पे। लेकिन एक चीज मुझे बताओ, आप अगर पच्चीस हजार की एसआईपी कर रहे हो, सैलरी बढ़ती है, एटलीस्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि टेन परसेंट बढ़ रही है, उस टेन परसेंट को आपको सर इन्वेस्ट करना है एसआईपी में, जिसको बोलते हैं स्टेप अप एसआईपी। अब देखो यहां पास स्टेप एसआईपी में कमाल की, जहां आपको केवल 2.91 करोड़ वैल्यू बन रही थी, अब देखो कैसे बनती है साढ़े चार करोड़। अब देखो इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको दिखाना चाहूंगा कि ये देखो आपने टोटल कितना मंथली इन्वेस्टमेंट आपने कितना किया, 5000, आपके सामने डेटा है, आपने 5000 इन्वेस्टमेंट किया। मैंने बोला सर केवल 10% आपको बढ़ाना है सालाना, आपने 10% सालाना बढ़ाया, एक्सपेक्टेड रिटर्न 18% में लेके चल रहा हूं। एवरेज अगर स्मॉल कैप, मैग्नम और पीएसयू को करोगे तो एवरेज 21 आ रहा है, लेकिन मैं केवल 18 लेके चल रहा हूं। बहुत सारे म्यूचुअल फंड दे देते हैं, चिंता की बात नहीं रहती है। 25 सालों तक इन्वेस्टमेंट हमने किया और जब रिटर्न कैलकुलेट करोगे टोटल वैल्यू आ रही है चार करोड़ चौवालीस लाख, जो मैंने ऑटोमेटिक आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है सर कि आपको यहां 10% अपनी सैलरी का बढ़ाना पड़ेगा। वो नहीं बढ़ाओगे तब तो नॉर्मल इतने आराम से पहुंच जाओगे, लगभग 3 करोड़ तक पहुंच जाओगे। लेकिन क्या होता है ना, 20 से 25 साल बाद 3 करोड़ की वैल्यू उतनी होती नहीं है। इसलिए इंपॉर्टेंट है कि सैलरी के साथ साथ अगर आपके एक्सपेंसेस बढ़ रहे हैं, आपके अगर 10% इंक्रीमेंट हो रहा है, डेफिनेटली आपको यहां 10% अपनी एसआईपी में भी बढ़ाना चाहिए। यही होता है सुपर एसआईपी, इसी को कहते हैं स्मार्ट एसआईपी। तो आई होप वीडियो क्लियर होगी। अगर चैनल पहली बार आए हो तो समझदारी के साथ, आपको अंडरस्टैंडिंग के साथ इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो। और यस, अगर वीडियो पसंद आए तो दिल से लाइक करना, चैनल पर नया सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।